नमस्कार दोस्तों, Study with Motivation में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग बात करेंगे शिक्षण के सिद्धांत यानी Teaching Principles के बारे में, ठीक है। और शुरू करते हैं, चलिए। शिक्षण विधियां दो प्रकार के सिद्धांतों पर आधारित होती है, सामान्य सिद्धांत और मनोवैज्ञानिक सिद्धांत, ठीक है, दो है। तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे सामान्य सिद्धांत यानी general principles कौन-कौन से है उनके बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं, आगे बढ़ते हैं कि सामान्य सिद्धांत को निम्न श्रेणियों में विभाजित किया गया है। क्या-क्या है निम्न देखेंगे। सबसे पहला है प्रेरणा का सिद्धांत यानी प्रिंसिपल ऑफ Motivation, ठीक है। ये क्या है कि यह छात्रों के बीच नई बातें जानने की जिज्ञासा पैदा, पैदा करता है, ठीक है। नई बातें, नई जानकारी, नई नॉलेज जानने के लिए आपको पैदा करता है कि जिज्ञासा पैदा करता है कि हाँ ये क्या है, कैसे हुआ, क्यों हुआ, क्या होगा, इस प्रकार की मतलब कुछ भी, अ, मतलब छात्रों के बीच नई बातें, नई जानकारी, नई, अ, थॉट्स जानने को जिज्ञासा पैदा करता है। ये है प्रेरणा का सिद्धांत। दूसरा क्या है, गतिविधि का सिद्ध-, सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ एक्टिविटी, ओके। फ्रॉएबेल की किंडरगार्टन की अवधारणा, फ्रॉएबेल की किंडरगार्टन की अवधारणा यानी फ्रॉएबेल, फ्रॉएबेल्स किंडरगार्टन कॉन्सेप्ट इसी पर आधारित है। कौन किस पर? गतिविधि का सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ एक्टिविटी, ठीक है। यह शारीरिक और मानसिक दोनों गतिविधियों का सम्मिलित करता है, यानी फिजिकल एंड मेंटल दोनों प्रकार की गतिविधियों का सम्मिलित करके ये चलता है। यानी गतिविधि का सिद्धांत सिर्फ आप अगर फिजिकल कर रहे हैं तो नहीं, अगर आप मेंटली ओनली कर रहे हैं तो भी नहीं, बल्कि दोनों को मिलाकर सामंजस्य करके इसको चलाते हैं तो वो हो गया क्या, मतलब गतिविधि का सिद्धांत। अब आते हैं तीसरा। तीसरा क्या है, रुचि का सिद्धांत, principle of interest. Principle of interest यानी रुचि का सिद्धांत। शिक्षार्थी और समुदाय के बीच वास्तविक रुचि पैदा करके शिक्षण अधिगम प्रक्रिया की प्रभावशीलता को बढ़ाया जा सकता है, ठीक है। शिक्षार्थी और समुदाय के बीच, दोनों के बीच में वास्तविक रुचि पैदा करके, ठीक है, एक्चुअल उसमें क्या, उसके अंदर इंटरेस्ट पैदा किया जा सके करके शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को प्रभावशीलता बढ़ाया जा सकता है। आप जो टीचिंग, आप जो learning जो प्रोसेस है, टीचिंग learning प्रोसेस को आप अगर प्रभावशाली, आप अगर इफेक्टिवली करना चाह रहे हैं तो कैसे उसके अंदर रुचि यानी प्रिंसिपल ऑफ इंटरेस्ट, किसी, किसी को अगर पढ़ाई में, किसी को पढ़ने में अगर रुचि ही नहीं होगी तो फिर उसमें प्रभाव आप कैसे पैदा कर सकते हैं। तो इसीलिए सबसे पहले उसके लिए रुचि ज़रूरी है, रुचि, रुचि कर बनाना पढ़ाई को। चौथा है जीवन के साथ जोड़ने का सिद्धांत, principle of linking with life, ठीक है। आपको जो दैनंदिन जीवन में आप जो काम कर रहे हैं, देख रहे हैं, सुन रहे हैं, कुछ भी आप करते हैं, उस पर आपके साथ लिंकिंग होना चाहिए आपका जो पढ़ाई है उसके साथ, ठीक है, जीवन एक निरंतर अनुभव है और शिक्षण अधिक स्थायी रूप से जीवन के साथ जुड़ा हुआ है। जीवन एक निरंतर अनुभव है और शिक्षण अधिक स्थायी रूप से जीवन के साथ जुड़ा हुआ है। ठीक है, क्योंकि आप अगर मान लीजिए कुछ सीखे, सबसे पहले कि एक और प्लस एक दो जोड़ करना सीख गए, एक विद्यार्थी की सामान्य प्रिंस मतलब प्राइमरी बच्चे की बात कर रहे हैं, उन्होंने दो जोड़ जोड़ना सीखा। अगर उसको दुकान में भेजे कि हाँ एक रुपये के कुछ चीज़ें खरीदें, फिर और एक रुपये का चीज़ खरीदे, तो उसको कितना देना पड़ेगा, दो रुपये देना पड़ेगा। वो सीखा, अपना जो प्रैक्टिकल यहाँ पर थियोरिटिकल सीखा, यहाँ पर प्रैक्टिकल भी उन्होंने सीख लिया कि हाँ एक और एक दो होता है। उनको हम यहाँ पर कॉपी पेन के साथ कराएं, सिखाएं, उसके बाद हम प्रैक्टिकल में भी कराएं। ये चीज़ होता है कि आपका जीवन के साथ जोड़ने का सिद्धांत, आपने जो डेली लाइफ में आप उसको जो यूटी यूटिलाइज कर रहे हैं, आप जो सीख रहे हैं उसको यूज कर रहे हैं, तो ये हुआ उसका डेली लाइफ के साथ। इस प्रैक्टिकल के साथ वो ज़्यादा अच्छी तरीके से सीख सीख सकते हैं। अब आगे आगे आते हैं पांचवा, निश्चित उद्देश्य का सिद्धांत, principle of definite definite aim. यह सिद्धांत शिक्षण संसाधनों के अनुकूलतम उपयोग और सीखने पर अधिक ध्यान केंद्रित करने के लिए महत्वपूर्ण है। यह सिद्धांत शिक्षण संसाधनों के अनुकूलतम उपयोग और सीखने पर अधिक ध्यान केंद्रित करने के लिए महत्वपूर्ण है। ठीक है, ये पांचवा है। और छठा है व्यक्तिगत मतभेदों को पहचानने का सिद्धांत, यानी principle of reasoning individual differences. हर छात्र ज्ञान, मनोदृष्टि, योग्यता, क्षमता, सामाजिक आर्थिक परिप्रेक्ष्य, बैकग्राउंड, यानी ये कह सकते हैं कि ये ज्ञान को नॉलेज, मनोदृष्टि, एटीट्यूड, ठीक है, आपका योग्यता, ये आपका जो क्वालिफिकेशन, आपका जो क्षमता है, आपका जो सामाजिक आर्थिक परिप्रेक्ष्य है, यानी सोशल इकोनॉमिक जो आपका बैकग्राउंड है, के संदर्भ में भिन्न होता है, क्योंकि सब एक प्रकार के परिवार से नहीं आते। सभी छात्रों के जो बैक मतलब जिस क्षेत्र से आते हैं सबका एक न एक टाइप का ज्ञान नहीं हो सकता, एक प्रकार का एटीट्यूड नहीं हो सकता, एक प्रकार की योग्यता, क्षमता, सामाजिक आर्थिक स्थिति नहीं हो सकती, एक प्रकार का बैकग्राउंड नहीं हो सकता। तो इसीलिए के संदर्भ में भिन्न होता है, क्योंकि अलग अलग होता है। शिक्षण पद्धति को ऐसे तैयार किया जाना चाहिए कि सभी छात्र जीवन में समान अवसर का लाभ उठा सके। यही है कि बात आपका जो टीचिंग है, ये एक शिक्षक का कार्य बनता है। शिक्षक का कर्तव्य यह होता है कि हमें उसे किस प्रकार से उस मतलब शिक्षा को, एजुकेशन को, उसके learning को, अपना टीचिंग को उसके साथ, उसके सामने, बच्चों के सामने डिलीवर करें, ताकि सभी बच्चों चाहे कोई भी बैकग्राउंड से आए, उस चीज़ को समझ सके। ठीक है, एक कमज़ोर से कमज़ोर विद्यार्थी भी और एक इंटेलिजेंट विद्यार्थी भी उस चीज़ को अच्छे तरीके से समझ सके। अब नेक्स्ट आते हैं सातवां, सात नंबर में है चयन का सिद्धांत। क्या है? प्रिंसिपल ऑफ सिलेक्शन। ज्ञान का क्षेत्र, ज्ञान का क्षेत्र दिन प्रतिदिन बढ़ रहा है। शिक्षक विद्या शिक्षक शिक्षार्थी को उद्देश्य के अद्यतन, अपडेटेड और अधिक प्रासंगिक सामग्री को लेने में सक्षम होना चाहिए। कैसा होना चाहिए? शिक्षक शिक्षार्थी के उद्देश्य के अद्यतन, अपडेटेड और अधिक प्रासंगिक सामग्री को लेने में सक्षम होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए। ठीक है, आठवां नंबर क्या है? योजना का सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ प्लानिंग। हर शिक्षक के निश्चित समयबद्ध टाइम टाइम बाउंड उद्देश्य होते हैं और इसीलिए शिक्षण संसाधनों का उपयोग अनुकूलतम बनाने के लिए व्यवस्थित होना चाहिए। उसके अंदर ये चीज़ व्यवस्था हो, व्यवस्था होना चाहिए। ठीक है, अब आते हैं आठ के बाद आते हैं हम लोग नौ नंबर में देखेंगे कि क्या है। विभाजन का सिद्धांत यानी प्रिंसिपल ऑफ डिवीज़न। अधिगम को सरल बनाने हेतु विषय को इकाइयों में विभाजित किया जाना चाहिए और इकाइयों के बीच में यथासंभव स्थापित भी किया जाना चाहिए। संशोधन का सिद्धांत, principle of principle of refinement. शिक्षण का अधिक स्थायी बनाने के लिए अर्जित एक्वायर्ड ज्ञान को तुरंत बार बार संशोधित किया जाना चाहिए। ठीक है, और क्या कह रहे हैं कि सृजन और सृजन, ग्यारह नंबर में सृजन और पुनर् पुनर्सृजन का सिद्धांत यानी principle of creation and recreation. ठीक है, कोई भी चीज़ आपने सीखा, कुछ क्रिएट किया, उसके बाद उसको फिर से नया नई तर, नई तरीके से उसको बनाना, ये चीज़ आपके पास होना चाहिए, एक सिद्धांत है। यह सिद्धांत कक्षा के वातावरण को हास्यपूर्ण यानी होमरस होमरस और रचनात्मक बनाने के लिए अति आवश्यक है। बच्चे के अंदर अगर हमेशा सम, मतलब सीरियसली, ठीक है, अगर इस प्रकार के भाव रहेंगे तो क्या रहेगा कि उसके अंदर मतलब एक अलग ही प्रकार का माहौल हो जाता है कि उनके लिए कुछ हास्यप्रद भी होना चाहिए, हास्यप्रद और रचनात्मक कुछ क्रिएटिविटी होना चाहिए जो अति आवश्यक है क्लास के लिए, कक्षा के लिए। ठीक है, और बारहवां पॉइंट है कि लोकतांत्रिक व्यवहार का सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ डेमोक्रेसी। यह सिद्धांत छात्रों को विभिन्न गतिविधियों की योजना बनाने और उसके क्रियान्वयन पर बल देता है। यह शिक्षार्थियों के आत्मविश्वास विश्वास और आत्मसम्मान को विकसित करने में सहायता करता है। ठीक है, उनके अंदर अगर आत्मविश्वास है और आत्मसम्मान है, उसको विकसित करने की सहायता कौन करता है? लोकतांत्रिक व्यवहार का सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ डेमोक्रेसी। ठीक है, क्योंकि उन्हें विचार करने की, उसे कुछ काम करने की, उसे कुछ सोचने की, उसे कुछ भी चीज़ करने के लिए उसे अधिकार प्राप्त होता है शिक्षार्थियों के, उसका जो आत्मविश्वास है कि हाँ आई कैन डू दिस, मतलब उन्होंने उन, उनके अंदर कोई ऐसा हीन भावना को प्रवेश करने नहीं, नहीं देता। अगर प्रवेश होता भी तो उसे खुद से निकाल पाएँ, तो ये डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल से, ठीक है, प्रिंसिपल ऑफ डेमोक्रेसी। तो इसी बात पर आगे बढ़ेंगे हम लोग।
कि बारहवां पॉइंट के बाद आपका जो सबसे पहला हम लोग देखें कि सामान्य सिद्धांत और दूसरा था मनोवैज्ञानिक सिद्धांत, ठीक है। तो हम लोग सामान्य सिद्धांत के हम लोग बारह पॉइंट अभी तक देख लिए हैं। अभी हम लोग देखेंगे मनोवैज्ञानिक सिद्धांत, ठीक है। मनोवैज्ञानिक सिद्धांत क्या क्या है, कौन कौन से है, इसको हम लोग जानेंगे थोड़ा सा। इसे हम लोग अंग्रेजी, इसे अंग्रेजी में कहते हैं psychological principles. Psychological principles कौन कौन से हैं? मनोवैज्ञानिक सिद्धांत को निम्न श्रेणियों में विभाजित किया गया है। कौन कौन सा श्रेणी है, चलिए देखते हैं। प्रेरणा और रुचि का सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ Motivation, ओके। प्रेरणा और रुचि का सिद्धांत क्या है? Principle of motivation and interest. शिक्षक को यह समझना चाहिए कि हर छात्र का एक अलग मनोवैज्ञानिक स्वत्व होता है और एक छात्र को उसकी प्रेरणा तथा और ज़रूरतों की पहचान करवाकर, करवाकर प्रेरित किया जा सकता है, ठीक है। ये एक नंबर है। दूसरा नंबर में हम लोग देखेंगे कि क्या है, मनोरंजन का सिद्धांत, ठीक है। सबसे पहले देखिए प्रेरणा और रुचि का सिद्धांत और दूसरा है मनोरंजन का सिद्धांत। आपको पढ़ाई के साथ साथ आपके अंदर उसी चीज़ में, पढ़ाई के अंदर अगर आपको एंटरटेनमेंट हो, मनोरंजन हो तो बहुत ही अच्छा है, ताकि आपको एंटरटेनमेंट के लिए कोई दूसरे रास्ता अपनाने नहीं पड़े या किसी प्रकार की पढ़ाई के साथ ही आपको थकान मिट जाता है, ऐसा हो। तो इसमें क्या करें कि मनोरंजन संबंधी अवधि तक चलने वाली कक्षाओं की थकान मिटाता है। एक रास्ता यानी मोनोटोनी, ठीक है, मोनोटोनी को तोड़ता है। आपके ये आप जो एक ही चीज़ करते रहते हैं कि पढ़ाई अध्ययन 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 करते करते आपको बोर बोर हो जाते हैं और उस बोरिंग चीज़ को तोड़ता है आपका ये मनोरंजन, ठीक है। तो एक रास्ता यानी मोनोटोनी को तोड़ता है। एक रास्ता आप एक ही चीज़ में एक, एक ही मतलब लगातार कंटिन्यूअसली एक ही चीज़ को कर रहे हैं तो उसमें बोरिंग आने लगता है, उस बोरिंग चीज़ को तोड़ता है। यह छात्रों को पुनः सीखने के लिए ऊर्जा प्रदान करता है। जैसे आप अगर पूरा दिन भर काम करने के बाद अगर सो जाते हैं तो दिन सोने के बाद फिर से जग जाते हैं सुबह में, फिर आप उसी उतने ही ऊर्जा के साथ आप फिर से दोबारा काम करने लगते हैं। तो ठीक उसी प्रकार से आपका अगर कुछ पढ़ते पढ़ते अगर थक जाते हैं तो थकने के बाद अगर कुछ मनोरंजन चीज़ें कुछ समय के लिए कर लेते हैं, फिर आप उसी उसी प्रकार से आप फिर से पढ़ने के लिए आप ऊर्जा मतलब मिल जाता है आपको, ठीक है, सीखने के लिए, कुछ अध्ययन करने के लिए, कुछ भी चीज़ करने के लिए। और आगे आते हैं तीसरा नंबर, पुनरावृत्ति और अभ्यास का सिद्धांत, principle of repetition and exercise. यह सिद्धांत विशेष रूप से छोटे बच्चों के संदर्भ में सत्य है। यह सिद्धांत कैसा है? यह सिद्धांत छोटे रूप से, यह सिद्धांत विशेष रूप से छोटे बच्चों के संदर्भ में, मतलब जो जो बच्चे लोग होते हैं चाइल्ड, जिनके लिए प्राइमरी स्कूल की अगर बात करें, मतलब उनके लिए स्पेशली पुनरावृत्ति और अभ्यास का सिद्धांत होता है कि उसे डेली रिवाइज करना चाहिए और अभ्यास करना चाहिए, ये सबके लिए एक्चुअली है। लेकिन अगर यह सिद्धांत विशेष रूप से छोटे बच्चों के लिए इस, इस किताब में दिया हुआ पर सही है सबके लिए अगर देखा जाए तो, क्योंकि सभी को रिवाइज करना चाहिए और अभ्यास करना चाहिए। क्योंकि हम लोग इससे पहले कक्षा में ही पढ़े कि करत करत अभ्यास के जड़मति हो तो सुजान रसर या बता जाता तो सिले पर परत निशान। ठीक है, तो चलिए कोई बात नहीं, आगे चौथा चौथा नंबर में हम लोग देखेंगे रचनात्मक और रचनात्मक और आत्म अभिव्यक्ति को प्रोत्साहित करने का सिद्धांत, principle of creativity and self expression. यह सिद्धांत विशेष रूप से गणित और भाषाओं को सीखने के विषय में लागू होता है। किसमें किसमें? विशेष रूप में गणित और भाषाओं, लैंग्वेज एंड मैथ। ठीक है, ये किसमें? रचनात्मक और आत्म अभिव्यक्ति को प्रोत्साहित करने का सिद्धांत। ठीक है, लेकिन अगर देखा जाए तो ये मैथ, इस सिद्धांत को अगर प्रयोग किया जाए तो बहुत अच्छी तरह से आप इसको समझ सकते हैं लैंग्वेज एंड मैथ को, मैथ के लिए। और आगे हम लोग देखेंगे कि सहानुभूति और सहयोग का सिद्धांत, principle of sympathy and cooperation. ठीक है, सहानुभूति और सहयोग का सिद्धांत, principle of sympathy and cooperation, यह सिद्धांत छात्रों को प्रेरित करने के लिए आवश्यक है, क्योंकि हर विद्यार्थी को, हर इंसान को अभिप्रेरणा की, Motivation की आवश्यकता है। और यह सिद्धांत छात्रों को प्रेरित करने के लिए, आपको Motivation देने के लिए अति आवश्यक है। कौन सा? सहानुभूति और सहयोग। किसी भी कार्य को कोई अगर करने में थोड़ा सा परेशानी हो रही तो आप अगर उनको थोड़ा सहयोग से अगर उनको मिल जाता है तो उनको लगता है कि नहीं, मुझे बहुत सहायता मिली है। उनका काम जो रुकते रुकते बच गया कि आपके सहयोग से, उनको डिमोटिव होते होते बच गया आपके सहानुभूति से। तो इसीलिए छात्रों के, इसीलिए इंसानों को प्रेरणा, प्रेरणा, प्रेरणा बहुत ही आवश्यक है। ठीक है, और हम लोग अभी देखेंगे छठा पॉइंट में प्रबलन का सिद्धांत। प्रबलन का सिद्धांत क्या है? प्रिंसिपल ऑफ रीइंफोर्समेंट। ठीक है, प्रिंसिपल ऑफ रीइंफोर्समेंट, छात्रों को वांछित व्यवहार के लिए पुरस्कृत किया जाना चाहिए। अगर उन्होंने सही किया, अगर उन्होंने अच्छा किया, अगर उन्होंने बेहतर किया, तो उस बेहतरी के अनुसार उसे पुरस्कृत किया जाना चाहिए, उसे अवार्ड दिया जाना चाहिए जैसा किया। हाँ, छोटा दो, छोटा मतलब छोटा अगर उन्होंने उपलब्धि की, छोटा उपलब्धि हासिल किया तो उन्हें छोटा पुरस्कार दो, बड़ा किया तो बड़ा उप, बड़ा पुरस्कार देना चाहिए, लेकिन देना चाहिए, नहीं तो उनके मन में लगता है कि हम जो किए तो इसका कोई फल ही नहीं है। ठीक है, इसका कोई परिणाम ही नहीं है, इसका कोई हमें कोई तारीफ नहीं करता, क्योंकि प्रशंसा जो अगर उन्होंने अच्छा किया तो प्रशंसा अवश्य करना चाहिए। ठीक है, तो सहानुभूति के जैसा ही। और आगे आते हैं हम लोग सातवां नंबर में, इंद्रियों का प्रशिक्षण प्रदान करने का सिद्धांत, ट्रेनिंग ऑफ सेंसेस। शिक्षण में मल्टीमीडिया का उपयोग स्थायी अधिगम यानी स्टेबल learning के प्रयोग से किया जाता है। ठीक है, और आठवां नंबर, उपचारात्मक शिक्षण का सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ रेमेडियल टीचिंग। यह सिद्धांत शिक्षक द्वारा अपनी शिक्षक द्वारा अपनी त्रुटियों को पहचान और समस्या के उचित समाधान का सुझाव देने संबंधी है। ठीक है, और हम लोग देखेंगे अधिगम क्या है। अधिगम भी learning का एक पार्ट अगर कह सकते हैं, टीचिंग टीचिंग का टीचिंग का पार्ट है। ठीक है, क्योंकि ये तो खुद ही learning है अधिगम। यहाँ पर हम लोग देख रहे थे कि सामान्य सिद्धांत जो है ये शिक्षण के सिद्धांत है, सामान्य सिद्धांत है, मनोवैज्ञानिक सिद्धांत है। लेकिन शिक्षण वो अगर खुद से अध्ययन के अगर देखा जाए तो यहाँ पर देख रहे हैं अधिगम जो है, अधिगम learning. ठीक है, learning क्या है इसको हम लोग थोड़ा समझेंगे कि अधिगम क्या है, इसको क्या लिखे हैं कि अधिगम को सरल भाषा में सीखना भी कहा जाता है। शिक्षण का मुख्य कार्य अधिगम के क्षेत्र में प्रभावशीलता लाना है। ये दोनों एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। क्या बात है, दोनों एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, इनके उद्देश्य एक दूसरे के पूरक है। शिक्षण और अधिगम एक ही सिक्के के दो पहलू, इसे ध्यान रखिएगा। ये आपस में इतने परस्पर व्यापक ओवरलैप्ड है कि हम शिक्षण तथा सीखने की प्रक्रिया में मिश्रित रूप से शिक्षण अधिगम टीचिंग learning से जानने लगे हैं। जब अधिगम प्रभावशाली होगा तभी शिक्षण को भी प्रभावशाली माना जाएगा। यह कहा जा सकता है कि शिक्षण का एक कार्य है, शिक्षण एक कार्य है तथा अधिगम उसकी उपलब्धि है। बहुत ही अच्छी बात है कि अगर किसी ने पढ़ाया और उसको अगर हम समझे नहीं, अगर हमें उसे कोई ध्यान नहीं दिए तो फिर उनके शिक्षण जो है मतलब अधिगम के रूप में काम नहीं आएगा। शिक्षण उन्होंने पढ़ा दिया लेकिन एक्चुअल में टीचिंग नहीं होता है वो टीचिंग। हाँ, उस इसके लिए learning होना चाहिए। अगर टीचिंग कर दिया, करा दिया और learning नहीं हुआ तो टीचिंग का कोई परिणाम नहीं। इस प्रक्रिया को अच्छी प्रकार से समझने से शिक्षण कौशल में भी सहायता मिलती है। अधिगम को परिभाषित करना काफ़ी सरल प्रतीत होता है। अधिगम को परिभाषित करना काफ़ी सरल प्रतीत होता है। हम अपनी पूरी आयु नई चीज़ें सीखने में ही बिना दे, बिता देते हैं, क्योंकि हम जीवन भर सीखते हैं, चाहे उम्र, इसमें उम्र का कोई भी लिमिटेशंस नहीं रहता है, यह जीवन पर्यंत चलता रहता है सीखने की प्रक्रिया। ठीक है, अधिगम मूल रूप से मनोवैज्ञानिक है, बेसिक रूप से साइकोलॉजिकल है। अधिगम के माध्यम से मनुष्य नए कौशल, नए ज्ञान, दृष्टिकोण, मूल्यों का अधिग्रहण करता है। अधिगम से कार्य की निष्पादन क्षमता यानी कैपेसिटी ऑफ परफॉर्मेंस बढ़ती है। अधिगम सीखने की एक प्रक्रिया है, आप जो भी सीख रहे हैं उसका एक प्रक्रिया है जिसमें जिससे एक जीव नई चीज़ें सीखता है और अनुभव के परिणाम स्वरूप उसके व्यवहार में स्थायी परिवर्तन आता है। अगर आपने सीखे, आपने कुछ जाने, तो उस जानकारी के अनुसार आपके व्यवहार में कुछ परिवर्तन होना ही आपका अधिगम है। अगर उस व्यवहार, उस अध्ययन में, उस learning में, उस टीचिंग में अगर आपके व्यवहार में कोई परिवर्तन नहीं आता तो आपका उस learning, उस टीचिंग, उस अध्ययन से आपका कोई भी परिणाम नहीं निकलता है। तो इसीलिए ये एक बहुत ही आपका व्यवहार में परिवर्तन सीखने के बाद उस ज्ञान, अगर आपने ज्ञान प्राप्त किए, शिक्षा ग्रहण किए, अध्ययन किए, उसके बाद आपने कुछ जाने सीखे, तो उसके अनुसार आपका व्यवहार में भी परिवर्तन आना चाहिए और आना ज़रूरी है। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। और अगर आपने हमारे इस चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किए हैं तो Subscribe कर लीजिए और Like Share करना ना भूलें। और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करेंगे शिक्षा अधिगम जो है, अधिगम के परिभाषा और विशेषताएं, ठीक है, learning, learning के डेफिनेशन एंड कैरेक्टरिस्टिक्स। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, thank you so much आप सभी।